कोटा से 15 किलोमीटर दूर नानता में स्थित है चमत्कारेश्वर hanuman mandir, जहां चंबल नदी से निकली बताई गई हनुमान प्रतिमा। हनुमान प्रतिमा के सामने भक्त आंखें बंद कर कर मन ही मन सवाल दोहराते हैं और मंदिर के पुजारी दोनों तरफ से खाली एक पेपर को सभी को दिखाकर प्रतिमा के सीने के पास रख देते हैं और थोड़ी देर बाद हनुमान जी के गण उस पेपर पर केसर सिंदूर से लिखित जवाब पुजारी जी के मार्फत भक्तों तक पहुंचा देते हैं। हनुमान जी के द्वारा कुछ ही मिनटों के बाद जवाब भी देखने को मिलता है। हनुमान जी की लीला का नानता के कोटा इस मंदिर से एक अनदेखा अद्भुत और एक चमत्कारी पहलू देखने को मिला। यहाँ पर शनिवार और मंगलवार को भक्तों का जमावड़ा लगा रहता है। यह प्रतिमा चंबल नदी से निकली गई है। इस वक्त हम मौजूद हैं कोटा के नानता इलाके में चमत्कारी बालाजी मंदिर। आप देख सकते हैं पीछे बालाजी का मंदिर है। ये मंदिर चमत्कारी बालाजी का मंदिर है। यहाँ पर कहा जाता है कि बालाजी हनुमान जी के कोरा कागज़ लगाते हैं और हनुमान जी उसमें जवाब देते हैं। अंदर चलते हैं, जानते हैं पंडित जी से किस तरीके से हनुमान जी जवाब देते हैं, क्या कुछ कहानी है इस मंदिर की। कहते हैं बालाजी, क्या कुछ महिमा है यहाँ?
ये महिमा है बालाजी की। आपने चंबल नदी में से बाहर निकले हुए हैं बालाजी, वहाँ से लाकर ये यहाँ पधरा है बड़ा बस्ती नानता में। तो यह बालाजी कोरा कागज इसकी छाती का लगाता है तो वह लिखी देता है। वो आपकी कोई भी पीड़ा हो, कोई किसी भी समस्या हो, वो पूरे उत्तर देता है बालाजी। कौन सी भी समस्या हो तो वो उत्तर देता है। कौन सा भी काम हो, कोई अपना धंधा पानी नहीं चल रहा हो, कोई अपने डाकण भूत हो, कोई कौन सी भी परीक्षा हो, वो इसमें लिखी देता है।
कहाँ कहाँ से आते हैं यहाँ पे यात्री?
यहाँ से आते हैं दिल्ली, बम्बई, हैदराबाद, यूपी, बारह जिला, कोटा, सब जगह से ये यात्री यहाँ आते हैं, इसकी पाती आती है।
तो महाराज जी का कहना है कि जो भी भक्तों की समस्या रहती है वो अपने मन में आ, मांगते हैं और उसके बाद महाराज जी एक जो कोरा कागज़ है वो बालाजी के चरणों में अर्पित करते हैं और हनुमान जी के जो गण हैं वो उसमें आके जवाब देते हैं। News18 कोटा, शक्ति सिंह। मेरे को दे दो।